मेरा नाम दॉक्टर दीपर केड़कर है मैं मनोविकार सेक्षरोग सम्मोहन और नशामुक्ति अग्ये हूं मैं आज आपसे बात करने वाला हूं कि कुछी लोग कुछ चंद लोग सक्सेस्फुल होते हैं तो ऐसी कुछ क्वालिटीज क्या है कि वह सक्सेस्फुल होते हैं वैसे तो काफी सारी क्वालिटीज है सक्सेस्फुल लोग उसमें कि कुछ बाते मैं आज करने माला हूं आपसे तो नंबर एक यह है कि वो लोग कुछ भी हो जाए रिस्पांसिबिलिटी खुद लेते हैं उनकी जिन्दगी की responsibility वो खुद लेते हैं जो भी कुछ होता है उसके लिए कारणी गुद मैं हूं लेक्ट मैं कॉसिंद मैंटर हूं वहां से वो काम करते हैं वहां से वह अपरेट करते हैं वहां से वो जिंदगी जीते हैं युजरी क्या होता है कि सामाजनी आत्मी जो है वह बाहर कारण ढूंटे रहता है जब उसको अपेश मिलता है जब उसको प्राबलम आता है तो बहुत बहुत तफ निकला क्वेश्चन ही बहुत ही आड़े देड़े आगए या एक्जैमेनर नहीं बराबर जाचे नहीं या मतलब ऐसे कुछ तभी कारण देते जाएंगे लोग मेरा बहुत बराबर नहीं इसलिए मुझे प्रमोशन नहीं मिला मेरा धंदा बराबर नहीं क्योंकि मेरे बास में फं वहां नहीं खड़े रहते कि वही जो भी कुछ हो रहा है मेरे जिन्दगी में वो मेरी वज़य से हो रहा है उसके लिए कानेबुत मैं हूँ लेका आयम बिंग कॉस इंदा मैंटर मैं कानेबुत हूं मैं रिस्पॉंसिबल हूं तो रिजर्ट प्रोडूस करना है तो रिजर इसको दोष्ट दूँगा ने मिंकिसी के ओपर उंगलें उठाऊंगा ने कि जब किसी के ओपर उठाथे हैं तो एक उपर तो तीन उपने तरफ भी है और लोग पर है तो ऑपर इसका मतलब भगवां कर भण नहीं है तीन उपने तरफ है तो वह में देखना है कि हम तो वह successful आदमी वहां से जिवन जीता है कि जो भी कुछ हो रहा है मेरा लाइफ जैसा चल रहा है और उसके लिए मैं जिम्मेदार हूं वह मेरी जिम्मे मारी है हcketर गजाओड दुम्में काम करते है कि जो फिल में वो पैसनेर नहीं मतलब हो खुद को भूल लाके काम कर सकते हैं आप अब जो पूछते हैं पैसेन पयर किसा समझेजना मुझे जो अच्छा लगता है तक काम मेंने करना मुझे को एच्छा लगते हिनि क्योंकि नैंटी तुम काम करेंने जह तो हुआनल करें कि लोग क्यूंन के सिसजा नहीं है इसे मतलब ऐसा है कि आपको कुछ भी मिलेगा नहीं कुछ भी आपको ना पैसा, ना शभासी, ना प्रशंसा, ना कोई certificate, तभी भी आप आपका पूरा देर और काम करते जा रहे हैं, उसको बलते हैं, पैसिनेट, वो पैस्चना करेज़े कि आएधी बारा बारा घंडे आप बिना प्यास, मतले बिना पानी, बिना खाना, बिना थकाने आप काम कर स है, मतलब जिसमें आपको पैसा नहीं मिल रहा है, जिसमें आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है, तभी वो काम करने में आपको मजा रहा है, तो सक्सेसफुल वो काम करते हैं, जो कामें उनको बहुत मजा आता है, बहुत ही मजा, ताकि वो काम उनके लिए काम नहीं है, तो ऐस not have to work even for a single day in life, ऐसे काम का चुनाओ करो कि जो काम के उबरा बहुत प्यार करते हो, और यदि आप वो काम करते हो, वो आपका धंदा है, वो आपका पैसे कमाने का माध्यम है, तो आपको फिर एक दिन भी काम करने की ज़रत नहीं है, और मतलब ऐसा नहीं है, कि जो काम करे हैं, उसके उबरा प्यार नहीं करते हो, बतलब वो प्यार का काम नहीं है, जिसमें आप प्यार करते हो वो काम नहीं करते हैं, तो भी ठीक है, जो काम करते हैं, उसके उपर प्याडर करना चलो करो, one is a response सिमिलिटी और दूसरा मैं नहीं वता है कि successful लोग बहुत ह रहते हैं जुने उनको रहता है बहुत ही उत्सा रहता है बहुत ही एंथुजादम रहता है और वो जोशी ले रहते है और पुरी ताकत से वो भीड़ जाते हैं वो काम करने के लिए और उनको बहुत काम करने में बहुत मज़ा आता है वो उनके लिए काम नहीं रहता तीसरा महारत हासिल किया हुगा है वो काम में तो कोई भी काम में महारत हासिल किया है यह कैसे पहिचानना समझे खाता कार ड्राइवर है तो अच्छा ड्राइवर है यह कैसे पहिचानना या अच्छा हवाई जाज उड़ाने वाला पाइलट है तो वो कैसे पहिचानना तो कार का यह है कि कम से कम 20,000 घंटे उसने कार चलाई होंगी 20,000 अवर्स तो समझ जाना कि यह अच्छा ट्राय भरे करें तो कोई आप जो काम करते हों काम में यह आपने 20,000 घंटे दिये है 20,000 अवर्स यह आपने दिये है इसका मतलब आपने वो काम में महारत हासिल किया अब 20,000 मतलब 20,000 घंटे कोई भी काम में देना कोई मामूली बात नहीं है क्योंकि यह आप उसके उपर काम नहीं करते होंगे वो काम के उपर प्यार नहीं करते होंगे तो आप वो हाड़वर करेंगे नहीं क्योंकि 20,000 घंटे काम करना इसका मतलब वो काम के उपर हाड़ वर करना पड़ेंगा बहुत काम करना पड़ेंगा काफी घंटे काम करना है ताकत से काम करना पड़ेंगा अपने बोड़ी साथ देनी चाहिए अपना मन साथ देना चाहिए और मन और तन जब साथ देंगा तब वह काम होगा तो जिसके ओपर आप प्यार करते हैं नहीं हो वह काम आप करेंगे इतने 20,000 घंटे इसका आपको महारत हासिल करने पढ़ेगा और महारत यह आपने हासिल किया हुआ है वह काम के उपर तो आप वह काम करेंगे जरूर मतलब 20,000 घंटे काम करेंगे और यदि 20,000 घंटे आप यह दी काम करते है देखो न आप डॉक्टर, वकील, इंजिनियर, आर्किटेक्ट यह लोग 4,5,5,5 साल से लेके 8,10 साल पढ़ा ही करने में देते है पैटिस करते है पढ़ा ही करते है मतलब उसमें उन्होंने 20,000 घंटे दिये रहते है एक डॉक्टर यह दी MD और MS है तो वो 4,5,5 साल उसके Medical College के 1 साल इंटर्शिप का 5,5 साल और 3 साल MD MS मतलब 1,5,5 साल देता है हो और एक आपमी यह दी 4,5 घंटे 6 घंटे दिन में काम करता है तो देखो किते साल हो गए मतलब कम से कम पास से 7 साल उसके हो जाएंगे जिसमें 20,000 घंटे पूरे हो जाएंगे तो एक है महारत हासिल करना उसके उपर इसके लिए 20,000 घंटे दूसरा है passionate रहना और तीसरा है कि आपने उसकी जवाब दरेलना और उसके साथ साथ मैंने चौथा भी बता दें मतलब पहले इसमें दुसरा हो जाएंगे अकाउंटिबिलिटी और अकाउंटिबिलिटी मतलब यह है कि मैं रिजल्ट प्रोडूस करना वो जवाब दरी मेरी है ऐसा लिए कि मैं जवाब दरी ले रहा हूं काम करना हूं रिजल्ट नहीं है तो मैं क्या करूं तो ऐसा नहीं रहता है कि रिजल्ट भी आना चाहिए मैं काम करना हूं तो तो मेरी एक्षन इफेक्टिव एक्षन रहना चाहिए ऐसी एक्षन की जो एक्षन से मुझे रिजल्ट मिलेंगे ऐसी action मेरे होना चाहिए और next item जो है next point जो है वो है कि successful लोग काम करते है ना कि आप अंदर जाते हो दिमाग में और दिमाग में जाना मतलब कैसा कि अपने mood नहीं है आज मुसे feel नहीं होना कि मैंने काम करना चाहिए आज मेरा mood नहीं है आज का जिन अभी क्या दिवाली है अभी क्या है अभी तो होली है अभी तो क्या तेवार है अज नहीं काम करेंगे अभी तो guest आये मतलब उन्धा शब्दों भी रहता काम में और वो कुछ ना कुछ कारण धुन्टे काम नहीं करने का या फिर mood नहीं है आज मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, आज मुझे आराम करने का मन कर रहा है, मुझे बहुत आलस हा रहा है, मतलब अंदर की जो दिमाग में चलने वाली जो प्रक्रिया है, उसके मुताबिक वो चलते हैं, नाची काम करते हैं, तो वो परफॉर्मस नहीं करते, तो यह आप इती परफॉर्मस करते हैं, और अंदर नहीं गुझते दिमाग में, और मूर फिलिंग से नहीं जाएंगे, तो जरू सक्सिस मिलेंगा, आपके आज बाज में काफी सारे लोग होंगे, कि जो लड़कडाते होंगे सक्सिस कूल होन को आता है, उसके उपर हिट करो, ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिक्शन भी आपको आते जाएंगे, जल्दी जल्दी आप सब्सक्राइब करेंगे, लोगों को भेज जाएंगे, तो हर आदमी जो भी धंदे पानी में लगा हुआ है, और जो भी मतलब जूंच रहा है, सक् सक्सिस मिलेगा, सो थैंक यू वेरी मुच.